आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो एवरीवन, वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज का हमारा प्रश्न है, दो घड़ियाँ अंतर्राष्ट्रीय प्रयोगशाला में मानक घड़ी के साथ जांच की जाती है। मानक घड़ी में 10 AM पर दोनों घड़ियों के पाठ्यांक निम्न है। तो यहाँ पर हमें दो क्लॉक दी है, क्लॉक ए और क्लॉक बी। तो इस प्रश्न में हमें ये बताया है कि जब <clears throat> मानक घड़ी में 10 बजते हैं तो इन दोनों क्लॉक में कितने बजते हैं? पहली घड़ी, पहले दिन कितने बजते हैं? दस बज के पाँच सेकेंड और क्लॉक बी में दस बज के पंद्रह मिनट, आठ बज के पंद्रह मिनट। तो वैसे पाँच दिन के हमें टाइमिंग्स दे रखी है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ डे का। यदि आप परिशुद्ध समय अंतराल वाले उपकरण के साथ प्रयोग कर रहे हैं तो दोनों में से कौन सी घड़ी को आप प्राथमिकता देंगे? ये हमारा प्रश्न है। तो सबसे पहले हम ये पता करते हैं कि जो <clears throat> परिशुद्ध समय होगा वो कितना है, दस बजे। तो अगर मुझे किसी चीज़ का प्रयोग करना है तो मैं ऐसी घड़ी लूँगा जिसका <clears throat> जो हर कभी भी चेंज नहीं होता है। जैसे कि मैं बात करता हूँ कि अगर पहले दिन वो आठ बज के पंद्रह सेकेंड या फिर पंद्रह मिनट है तो दूसरे दिन का जो समय होगा वो ज़्यादा ज़्यादा इससे दूर या पास में नहीं होना चाहिए। हो सकता है कि वो आठ बज के पंद्रह मिनट और दस सेकेंड हो जाए, ठीक है। तो हो सकता है अब इसमें जो हो रहा है वो सिर्फ सेकंड्स में चेंजेस हो रहा है, मतलब कि पहले पहले दिन है ज़ीरो सेकेंड, दूसरे दिन है एक सेकेंड, तीसरे दिन चार सेकेंड। तो जो सेकेंड्स में अंतर होता है वो नेग्लिजिबल होता है, मतलब हम उनको हटा सकते, भूल सकते हैं। तो ये जो टाइम है वो चारों दिन पाँचों दिन सेम है, बस इस दिन जो है वो दो सेकंड का अंतर है। और पहली जो घड़ी है उसमें पहले दिन पाँच सेकंड का अंतर है, फिर दूसरे दिन एक मिनट का अंतर है, फिर तीसरे दिन भी एक मिनट का अंतर, वैसे चौथे और पाँचवें दिन में एक एक मिनट का अंतर है। वही जो क्लॉक बी है उसमें सिर्फ एक एक दो दो सेकंड्स का अंतर है या फिर चार सेकंड का अंतर है। इसलिए हमें कौन सी घड़ी को प्राथमिकता देनी चाहिए, क्लॉक बी को, क्योंकि हर दिन का जो उनका उसका समय है वो एक दूसरे से ज़्यादा अंतर में नहीं है, यानी कि एक दो तीन चार सेकंड के अंतर में ही है। वही क्लॉक है एक एक मिनट के अंतर में है।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।